हालो दोस्तों नमस्कार हालो दोस्तों नमस्कार आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पेटियम का कैसे यूज करते हैं जो लोग पेटियम नहीं चला पाते हैं वो उन लोगों को पेटियम पता नहीं होता यहां पर minimum KYC और full KYC वीडियो KYC कैसे कर सकते हैं इसमें देखे पेटियम में दो KYC होती है पहले तो minimum KYC होती है जो आप यहां mobile से भी कर सकते हैं एक video KYC होती है इसे आपका open your account saving account open करना होता पेटियम में तो आपको video KYC करवानी पड़ती है जो आप video KYC यहां से भी कर सकते हैं जो आपके nearby paytium point है वहां पर जाकर भी वीडियो KYC करवा सकते हैं तो हम एक video बनाएंगे कि video KYC कैसे करते हैं पर इस video में हमने cover किया है कि बायं को कैसे link करें कैसे पैसे transfer करते हैं कैसे paytium value में पैसा add करते हैं और कैसे mobile recharge करते हैं और कैसे book करते हैं कोई mall कैसे मतलब mall में जैसे shopping करते हैं insurance या LIC बहुत सारे features के अमने इसमें बात की है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं यकीन मानिए अगर आपने ये paytium पर ये पूरा वीडियो देख लिया तो आपको कोई दूसरी वीडियो देखने की नहीं ज़रूरत पड़ेगी अगर नए है आप पेटियम नहीं चला पाते हैं अगर ये वीडियो आपने देख लिया तो यकीन मानिए कोई दूसरी और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी चलिए वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो को सुरू करने से पहले आपको दोस्तों बता देए आपसे एक हाँ जोड़ के request है दोस्तों अभी तक आपने हमारी YouTube चैनल टेकनिकल लाजिक सस्क्राइब नहीं किया प्लीज दोस्तों जाकर चैनल को सस्क्राइब कर लिजे बेल आइटम को भी प्रेस कर लिए ताकि कोई भी वीडियो बना है तो उसका जो नोटिफिकेशन दोस्तों सबसे पहले आपको मिल सके चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं प्लेश टोपे जैसे आप किलिक करेंगे तो यहां पर देख सकते हैं पेटियम सर्चर के आपको इसको स्टॉल कर लेना हो गया अगर आपके में इस्टॉल है तो अपडेट कर लेना है जैसे अपडेट करेंगे तो यहां पर देखेंगे ओपें का अपसन आपको मिलेगा अब sim मांग रहा कि आपका sim कौन से sim 1 पे sim 2 कौन सा sim है तो हमारा यहाँ sim 1 है तो हम यहाँ पे sim 1 करके आपको proceed पे क्लिक कर देना होगा simple से proceed पे क्लिक करेंगे आपका verify mobile number यहाँ पे आपका number जो verify हो रहा यह आपका number verify हो गया है अप proceed to create a new account यहां पर आपको proceed to create a new account पे click करना होगा अगर पहले से बना तो login भी कर सकते हैं अगर आप पहले से नहीं बना तो आप यहां पर देख सकते हैं pay directly from bank account get a 1000 cashback भी आपको देखने मिलेगा no wallet KYC needed यहां पर wallet के लिए KYC needed send money to any mobile number bank account और upi id दूसरा देख सकते हैं receive money in bank account using mobile number upi money receive कर सकते हैं किसी bank account check balance of any bank account उसके बाद shop any upi qr2 paid shop pu favorite app आप website तो यहां पर आप चाहें link bank account आप चाहें तो यहां पर देख सकते हैं link कर सकते bank account वरना I will link bank account later आप बाद में भी कर सकते हैं इसको बाद में आपको दिखाएं कैसे कर सकते हैं ठीक उसका complete your minimum KYC and activate wallet यहां पर आपको KYC complete करना होगा जिसको आप passport के थूर कर सकते हैं order ID के थूर कर सकते हैं driving license के थूर या नरेगा job code की थूर कर सकते हैं यहां पर हम आपको दिखाएंगे उस पे one type password आएगा तो auto fill code पे click कर देंगे यह अपने आप auto हो जाएगा यहाँ पे फीड कर दिया उसके बाद आपको क्या करना confirm पे click कर देना होगा जैसे confirm में click करेंगे आपकी KYC यहाँ पे complete हो गई अब यहाँ payment security मांगे आप चाहते set device set device lock कर सकते I will do it later अब बाद में करना तो बाद में भी यहाँ पे कर सकते हैं बाद में करेंगे यहाँ पे उसके बाद आपके पास कुछ इस परकार का interface कुल के आएगा अब यहाँ पर ओपर corner पर देखेंगे आपको एक profile मिलेगा profile पर आपको click करना है फिर simple से profile पर click करना है अब यहाँ पर दे सकते हैं आपका name email email address active यहाँ पर limit आपकी यहाँ पर देख सकते हैं active जो limit है 10,000 monthly limit है तो इसको upgrade करने के लिए आपको simple से यहाँ पर upgrade लिखा है इस पर upgrade पर click करेंगे account status summary आप उपर देख सकते हैं monthly payment limit 10,000 रुपया है get more benefit send money to friend transfer money to bank maintain balance up to 1,000,000,000 open saving account आपको यह benefit मिल जाते हैं तो आप upgrade your account now पर click करेंगे उसके बाद video KYC आप करवा सकते हैं या other option यहाँ पर देख सकते हैं other option देखने हैं विजिट a nearby KYC store आप जाकर के nearby KYC store के पास इस पर click करेंगे अब यहाँ आप देख सकत करके वहाँ पर भी KYC को KYC points जो है वहाँ पर click अपना KYC complete करवा सकते हैं full KYC करवा सकते हैं अगर video की through KYC करना तो वीडियो पर click करेंगे यहाँ पर enter अधार number डालेंगे उसके बाद यहाँ पर enter your अधार number, enter your name जो अधार number पर name वो आपको यहाँ पर feed करना होगा चलिए हम feed क करके आपको दिखाते हैं आपको यहाँ पर simple से proceed कर देना जैसे आप प्रोसीड करेंगे आपका यह वफरिंग होगा अधार number एक OTP अधार number पर आपके जो mobile link होगा उसके एक OTP जाएगा तीवी feed करेंगे फी वफरिंग होगा यहाँ पर देख सकते हैं आपका point to point वफरिंग हो रहा है उसके बाद यह आपका confirm हो गया अब यहाँ पर confirm details दिखाएंगी जो आपका name है date of birth है अब कुछ आपको यहाँ पर feed करना जिसे marital status है married है या unmarried है other है यहाँ पर married कर देते हैं select professional यहाँ पर profession क्या है salary है या self-employed on business है student है या housewife तो यहाँ पर आपकी self-employed पर आपक market है layer है real estate bank कर सकते है Select income आपकी income क्या annual income आपको क्या यहाँ पर select कर लेता जैसे zero धार ज्वाइला एक यहाँ यहाँ पर सलेट कर लिया उसके बाद father name आपको यहाँ पर द्वादर नेम आपको यहां पर डाल देना father इसराइज वैडट यहां भैंट काड़बर इन पर पारेश करहें कर देखसिए करेंगे यहां पर इन्टर पाइन कार्ड डिटेयल्स पर आप पाइन कार्ड की डिटेयल्स डालनी होंगी क्यूंप से प्रोसीट वीडियो लिंक कैसे करते हैं यहां पर किलिक करेंगे उसके बाद जो भी बैंक है आपका वो बैंक आपको यहां पर सेलेक्ट कर लेना हो जैसे मैंक आपको देखने हो को मिला सिंपल से कैनरा बैंक पर आपको किलिक कर देना verify confirm होगा कि आपका number है यहाँ पर यह देख सकते हैं your bank account has been added successful आपका bank account add हो गया successful बदाई का एक message आ गया अब इससे आप क्या कर सकते हैं recharge और pay bill कर सकते हैं money transfer कर सकते हैं fast tag and toll tool भी इससे आप जमा कर सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं आपको यहाँ पर check balance आएगा change pin का option आएगा आप चाहाँ change pin कर सकते हैं check balance पर आप click करेंगे यहाँ पर check balance पर click करते हैं यहाँ पर देख सकते हैं आपका UPI आए UPI pin डाल करके आप पना check balance check कर सकते हैं ठीक उसके बाद change pin करना चाहा है change pin कर सकते है add another bank account अगर चाहते हैं आप another bank account add करना करना तो another bank account भी यहाँ से add कर सकते हैं ऊसका बाद request money payment request UPI automatic payments saved account and benefits detailed help and support का भी अपसन यहाँ पर आपको देखने हो को मिल जाता जब आप यह add कर लेंगे उसके बाद चलते हैं, यहां से send money to bank account, recharge and pay bills, यहां पर pay करने के लिए आपको pay pay click करना होगा, allow करना होगा, enable camera, अपने आप camera चालू हो जाएगा, जो भी barcode scan करेंगे, scan करके, scan करके भी payment कर सकते हैं, enter mobile number, नीचे mobile number दे रखा, mobile number डाल के भी आप payment कर सकते हैं, send money to bank account, आप payment को यहां से भेज सकते हैं, उसके बाद recharge and pay bills, यहां से आप recharge and pay bills भी कर सकते हैं, आप चाहें तो recharge, mobile recharge कर सकते हैं, DTS recharge कर सकते हैं, electricity recharge book, gas, lender book कर सकते हैं, rent on credit card, credit card bill, LIC insurance, pay loan, school, बहुत सारे features यहां फेश्टेक रिचार्ज कर सकते हैं, land line, pipe, gas, water, apartment, education, चलान, टोल, यहां आपको refer and earn cash back and offer 24-7 help and support का भी आपसन आपको देखने को मिल जाएगा, उसके बाद करते हैं, money transfer की, यहां पर देख सकते हैं, two contact, आप जहां जो आपके contact list में हैं, उनको आप पैसा भेज सकते हैं, यहां से, two contact पर click करेंगे, उसके बाद उनका mobile number search करेंगे, allow access पर करके आप payment भेज सकते, UPI PINDA, उसके बाद payment bank, यहां पर payment bank आपको देखने ही मिल जाएगा, payment bank को जैसे आप click करेंगे, तो अपना payment bank यहां पर खुलवा सकते हैं, open your saving account होगा, इसमें अगर कोई भी पैसा अगर आप नहीं जमा करते हैं, तो आपको कोई चार्ज नहीं देना पड़ा, जैसे आप किसी bank में open account open करवाते हैं, वहां पर आपको payment, जैसे अगर पैसा 500 रुपया आपका चार्ज है, तो minimum charge 5 रुपया रखना पड़ता, अगर नहीं रखने तो उसका कोई चार्ज पड़ता, तो यहां पर कुछ ऐसा नहीं, आपको फिरी, zero balance account open, उसके लिए आपको क् payment, your saving account पर click करना होगा, जैसे इस पर click करेंगे, तो आप यहां पर एक इंटर passcode मांगेगा, तो आपको अपने मन मुताबिक कोई passcode बना लेना, फिर से reconfirm कर लेना हो, जैसे reconfirm करेंगे, तो यहां पर add a nominee for your bank, नोमनी मांगेगा, नोमनी मतलब यह होता है कि आपके बाद इ account status summary with अधार काट के वाईसी आप यहां पर करा सकते हैं, unlimited, no limit, add money, open 7, तो अपग्रेट यहां पर, अपग्रेट यहां पर, अपग्रेट यहां पर, अपग्रेट यहां पर click करेंगे, उसके बाद वीडियो के वाईसी या विजिटे नियर, नियर भाई के वाईसी store पर जाकर जैसे proceed के option पर click करेंगे, आप यहां मांगेगा, add money to wallet, जो pay ATM wallet में money add करना चाहते हैं, तो credit card पर click करना होगा, यहां पर आपको card number डालना होगा, pay यह आपको click करना होगा, जैसे submit के option click करें, you are processing, यहां पर processing हो रहा है, आपका देख सकते हैं, यह money added successful, आपके payment wallet में पैसा add हो ठीक, तो payment wallet यह होता है, इस परकार से पैसा इसको add करते हैं, उसके बाद all services पर click करेंगे, यहां पर देख सकते हैं, all service, इसकी all service, बहुत सारी service आपको देखने मिल जाएं, brand, voucher, online shopping, open fix, deposit, rent on, pay ATM, credit score, electronic, jackport, यहां पर online shopping भी कर सकते हैं, आप, यहां पर देख सकते हैं, online shopping, product yourself application range, पलस, यहां पर बहुत insurance, pay ATM, bank, इसकी जो services हैं, बहुत सारी, यहां पर service आपको देखने को मिल जाते हैं, नीचे चलते हैं, recharge and payment, recharge कर सकते हैं, loan भी ले सकते हैं, investment and insurance, features, swap and payment, mall, यहां पर payment, mall भी आपको मिल जाता हैं, आप चाहाएं, तो headphone, mobile, charge, source, dragon, यहां पर हम देखते अगर हमें कोई भी headphones खरेदना, यहां पर देख सकते हैं, बहुत सारे offers चलना है, cash भी आपको मिलना, जैसे हमें, यह हमें Apple का AirPods लेना है, तो इस पर हमें click करना, आप नीचे देखेंगा, buy now का option आपको मिलेगा, simple से buy now का option पर click कर देना होगा, जैसे आप buy now का option पर click करेंगे, यह आपका आएगा, तो आप यहां से buy now पर click करके buy कर सकते हैं, ठीक, उसके बाद यहां पर बहुत सारे travel and ticket booking, आप चाहें तो flight ticket book कर सकते हैं, bus ticket, train ticket, local bus, event, metro, यहां पर आपको पिले रमी, अदर, यहां पर बहुत सारे option, आपको mini app store पर भी payment आप यहां पर कर सकते हैं, तो क message का option देखने हों मिल जाए, message पर click करके आप notification बढ़ सकते हैं, यहां पर payment balance आपको यह देखने हों मिल जाएगा, उसके बाद जैसे आप यहां पर click payment wallet पे, payment wallet पे click करेंगे, आप यहां देख सकते हैं, make a payment, send gift voucher, send, यहां पर पढ़ सकते हैं, पुरा request, wallet, statement, send payment reminder, near cash deposit point, cash deposit करन तो near में कौन सा है, यहां आप देख सकते हैं, इसके बाद three line यहां पे click करेंगे, इस features की बात करते हैं, यहां पर देख सकते है, default bank account आपका यह जुड़ा है, order and booking आपने किया किया, वो यहां पर दिखाई देगा, cash back and offer यहां पर दिखाई देगे, settings यहां पर आपको मिल जा को मिलेगा, तो यह करते हैं, यह आपका यहां पर name address डाल करके, आप add भी कर सकते हैं, अगर photo अपना add करना चाहिए, तो plus के icon पर click करके allow करेंगे, तो अपना कोई एक choose from गालिया, click के photo से, अपना एक photo आप यहां पर लगा सकते हैं, आसा करता हूँ दोस्तों, यह वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा, अगर वीडियो पसंद आया, तो वीडियो को like कर लिजेगा, और हाँ, एक comment जो भी आपको कमी रह गई हो, या कोई basic कमी रह गई हो, या आपके मन में कोई सवाल है, तो आप comment करके आप पूछ सकते हैं, मैं आपके सवाल का बिल्कुल करा सकते हैं, एक वीडियो किवाई से आप करवा सकते हैं, या नियर payment point पे जाकरके वहाँ पे किवाई से आप complete कर आ सकते हैं, तभी आपका account open होगा, तभी आपको mobile number जो होता है, वहीं आपका account number होता, तभी IPC code मिलेगा, तभी आपको debit card भी मिल जाएगा, जब तक आपको क करवाएगे, तब तक आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, मिलते हैं नेस्ट वीडियो में, मिलते हैं नेस्ट वीडियो में, तब तक लोस्तों, जय हिंद, जय भारत, बाई बाई